हलो दोस्तों तेंक्यू सो मच आप सभी का इस वीडियो पर आने के लिए मैं हूँ संजू प्रजापती और आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे दिल ना दिया जो कि यह मूवी कृष्ट से उस सॉंग का सिगनेचर स्टेप सॉंग का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है आप वहाँ से जाकर उसको देख सकते हैं तो आएए इस वीडियो के स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले स्टेप में इस तरफ से हाथ को एक वेव देते हुए मैं इस स्टेप को शुरू करना है इस तरफ से वेव करते हुए इस पहर को उठाकर वेव के साथ आगे की तरफ शिफ्ट करेंगे वेव करने के बार इस तरह पहर उठाना है और इस तरह शिफ्ट करना है तीन बीट होंगी इस स्टेप में वान टू एन थ्री पेर को shift करेंगे इसके बाद हाथ को इस तरह से जुला कर सामने के तरफ लाएंगे और दूसरे हाथ को इस position में रखना है हाथ को नीचे के तरफ जुलाया और दूसरे हाथ को सामने लाएंगे Z जैसी position में फिर से देख लेते हैं 1, 2, 3, 4, 5 इसके बाद इस हाथ को इस तरह आगे लाना और पेर को पीछे एक साथ यह step होगा इस तरह फिर से देख लेते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 के बाद हाथ को पूरी तरह साइड में ओपन करना है इस तरह उसके बाद नीचे की तरह ओपन करना है पेर को खुल कर हाथ साइड में और नीचे इस तरह से पूरी बोडी की पोजिशन होनी चाहिए दो बाद पेर को जोइंट करेंगे 1 and 2 इसके बाद में फिर से देखते हैं 1 and 2 फिर 2 ताइमस जोइंट 1 and 2 इसके बाद हाथ को फोर हेट पर और कमर पर इस तरह रखकर एक पुश करना है वापस देखते हैं 1, 2, 3, 4 and 5 स्टार्टिंग से 1, 2, 3, 4, 5, 6 देन उसके बाद हाथ साइड में 7, 8, दो बाद जोइंट 9, 10 और एक पुश इसके बाद हाथ को इस तरह से पीछे की तरफ लाना है दूसरे हाथ को slip करते हुए और दूसरा हाथ जिससे आप slip करेंगे उसको आगे की तरफ लिक्या राना है चेस्ट पर से होता हुआ इस तरह कुछ throw करने जैसा position इस तरह आगे और उस हाथ को फिर जो आपने आगे किया उसको पीछे ले जाकर दूसरा हाथ को सामने लाना है slip करते हुए आगे and then position change दूसरा हाथ आगे इसके बाद हाथ को इस position में रखेंगे bend करके slip करने के बाद one two हाथ को bend करकर सामने रखना है और दूसरा हाथ को उससे मारना है और उसको सीधा कर लेना है slip करके आगे सामने और push और joint पर धीरे से punch करना है जिससे पूरा body को turn मिलेगा इस तरह से फिर से देखते हैं slip करके one two push करना है और punch करना है और इसके बाद body को turn करना है इस तरह फास देख लेते हैं फिर से one two three four five six इसके बाद seven eight दो बार joint nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen and turn वाली step होगी sixteen total sixteen steps one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen and sixteen okay so दोस्तों I hope यह वीडियो आपको पसंद आया हो अगर यह वीडियो आपके लिए helpful रहा हो तो प्लीज इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें सब्सक्राइब बेटन के साइट में जो बेला इकॉन है उसे भी जरूर क्लिक करें ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंचता रहे सो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए कीप प्रैक्टिसिंग हो